हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का online study series में स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम पॉलिटेक्निक एवं आईआरटी entrance exam 2020 में आने वाले फिजिक्स के motion चैप्टर के बारे में बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये जो हमारा वीडियो होगा motion चैप्टर का लेक्चर फर्स्ट होगा, ठीक है, जिसमें हम इसके थ्योरी पोर्शन को कवर करेंगे। तो फ्रेंड्स, आगे आने वाले वीडियो में हम motion चैप्टर के न्यूमेरिकल के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स, चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, ताकि ऐसे ही रिलेटेड वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो चलिए फ्रेंड्स, हम टॉपिक नंबर फर्स्ट लेते हैं कि दूरी और विस्थापन यानी डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। दूरी और विस्थापन क्या चीज़ होती है इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए पहले मैं दूरी के बारे में बात करूंगा, उसके बाद विस्थापन के बारे में बात करूंगा। तो चलिए, हमारा दूरी क्या होती है जान लेते हैं कि किसी गतिमान वस्तु द्वारा किसी समय में किसी भी दिशा में तय की गई लंबाई को उस वस्तु द्वारा चली गई दूरी कहलाती है, ठीक है फ्रेंड्स। एक बार और देख लीजिए कि किसी गतिमान वस्तु द्वारा किसी समय में किसी भी दिशा में तय की गई लंबाई को उस वस्तु द्वारा चली गई दूरी कहते हैं, ठीक है। जबकि अब आगे देख लेते हैं कि विस्थापन किसे कहते हैं कि जबकि वस्तु की अंतिम अंतिम तथा प्रारंभिक स्थितियों के बीच दूरी को विस्थापन कहते हैं। जो वस्तु की जो अंतिम स्थिति होती है और प्रारंभिक स्थिति होती है, इन दोनों के बीच में मिनिमम डिस्टेंस कितना है उसे हम क्या बोलेंगे, विस्थापन बोलेंगे, ठीक है। तो आइए एक नोट के बारे में जान लेते हैं कि वो हमारा नोट क्या है। तो नोट हमारा ये है कि किसी वस्तु द्वारा चली गई दूरी शून्य नहीं हो सकती, ठीक है, जबकि विस्थापन शून्य हो सकता है, ठीक है फ्रेंड्स। जो हमारी दूरी होती है, डिस्टेंस होती है, हमेशा पॉजिटिव होती है, लेकिन हमेशा ये हमारा जो विस्थापन है ये जीरो हो सकता है और कम भी हो सकता है, ठीक है। आइए जानते हैं अब अगला हमारा जो स्पीड है, मतलब चाल, चाल किसे कहते हैं, आइए जान लेते हैं कि किसी वस्तु द्वारा एकांक समय अंतराल में चली गई दूरी उस वस्तु की चाल कहलाती है, ठीक है। तो चाल का जो फार्मूला होता है वो होता है दूरी अपन समय अंतराल, यानी दूरी को आप डिनोट करते हैं कि डेल्टा एस और समय अंतराल को डिनोट करते हैं डेल्टा टी। मान लीजिए कि कोई वस्तु है जो कि एस डिस्टेंस पे है और बाद में क्या करती है, समय के बाद, कुछ समय के बाद क्या करती है कि एस डैश पे चली जाती है। तो इसको हम क्या करेंगे कि इसको जब एक लाइन में लिखेंगे यहाँ पे तो डेल्टा एस मान सकते हैं इसके डिफरेंस को, ठीक है। तो डेल्टा एस, अब मान लीजिए कि ये 10 सेकंड में यहाँ थी और 12 सेकंड में यहाँ थी, तो 2 सेकंड जो समय का अंतराल था तो ये हमारा डेल्टा टी हो गया, ठीक है। तो अब जान लेते हैं कि फ्रेंड्स जो चाल होता है वो कौन सी राशि होती है और इसका मात्रक क्या होता है, ठीक है। तो चाल होती है जो हमारी अदिश राशि है और इसका जो मात्रक होता है एसआई प्रणाली में मीटर पर सेकंड होता है, ठीक है। तो आइए हम जानते हैं अगला टॉपिक जो हमारा है कि Velocity यानी वेग के बारे में जान लेते हैं, ठीक है। तो वेग हमारा क्या होता है, आइए उसके बारे में बात करते हैं कि वेग जो होता है किसी वस्तु द्वारा एकांक समय अंतराल में चली गई दूरी चाहे चले गए विस्थापन उस वस्तु का वेग कहलाता है, ठीक है। किसी वस्तु द्वारा एकांक समय अंतराल में तय किया गया विस्थापन उस वस्तु का वेग कहलाता है। वेग एक सदिश राशि है, ठीक है। सदिश राशि के मैं बारे में बता चुका हूँ कि सदिश राशि की मतलब पहचान क्या है, ठीक है। अब देखिए इसकी एसआई प्रणाली में वेग का मात्रक जो होता है मीटर पर सेकंड होता है, ठीक है। चाल का मात्रक और वेग का मात्रक दोनों का मात्रक क्या होता है, सेम होता है। और इसका जो फार्मूला होता है, वेग का फार्मूला कितना होता है, विस्थापन बटा में समय अंतराल, ठीक है। तो विस्थापन को आप डेल्टा एस लिखेंगे और समय अंतराल को डेल्टा टी लिखेंगे, ठीक है। इतना समझ आ गया। अब बात करते हैं कि औसत चाल जो होता है हमारा क्या होता है। औसत चाल जो होता है यानी एवरेज स्पीड जो होती है वो क्या होती है। अगर आपसे कोई पूछेगा कि औसत चाल यानी एवरेज स्पीड के बारे में बता दो भाई, तो आप क्या बताएंगे? आप एक लाइन मुझसे बताएंगे कि किसी गतिमान वस्तु द्वारा एकांक समय में तय की गई औसत दूरी को हम औसत चाल कहेंगे, ठीक है। किसी गतिमान वस्तु द्वारा एकांक समय में तय की गई औसत दूरी को औसत चाल कहते हैं। तो औसत चाल का बराबर जो होता है वो हमारा फार्मूला होता है कुल दूरी बटा में कुल समय, यानी total distance upon total time, ठीक है। इतना समझ में आ गया। अब चलते हैं, बात करते हैं कि Average velocity क्या होती है। तो आइए इसके बारे में देख लेते हैं कि जो Average velocity होती है वो क्या होती है। तो किसी, किसी वस्तु द्वारा एकांक समय में तय किए गए कुल विस्थापन को वस्तु का औसत वेग कहेंगे, ठीक है। किसी वस्तु द्वारा एकांक समय में तय किए गए कुल विस्थापन को वस्तु का औसत वेग कहते हैं, ठीक है। तो औसत वेग का जो फार्मूला होता है वो हमारा कितना निकल के आएगा, तो औसत वेग बराबर होगा कुल विस्थापन अपान कुल समय, यानी total displace displacement upon total time, ठीक है। इतना समझ आ गया। अब देखिए फ्रेंड्स, बात कर लेते हैं कि एक्सेलरेशन यानी कि त्वरण क्या होता है। तो त्वरण के बारे में अगर कोई आपसे पूछेगा तो आप बताएंगे कि वेग परिवर्तन की दर को क्या बोलेंगे, त्वरण बोलेंगे। वेग परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं, ठीक है। और त्वरण बराबर जो होता है वेग परिवर्तन अपान में परिवर्तन में लगा समय, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, मैं इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू मैं बता देता हूँ कि मान लीजिए किसी मतलब किसी गाड़ी का Velocity कितना है यहाँ पे दस मीटर पर सेकेंड है, ठीक है। टी टाइम पे यहाँ पे दस मीटर पर सेकेंड है, लेकिन टी वन टाइम पे इसका जो मान लीजिए Velocity हो गया कितना हो गया, बारह मीटर पर सेकेंड हो गया, ठीक है। तो इसके Velocity में कितना चेंज हुआ फ्रेंड्स, दो मीटर पर सेकेंड चेंज हुआ ना, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे Velocity में इसका जो वेग परिवर्तन होगा दो मीटर पर सेकंड हो जाएगा, और इसके समय में जो लगा परिवर्तन जो होगा T one minus T, T one minus T कर देंगे तो ये हमारा जो कितना होगा, होगा त्वरण हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, अगला टॉपिक के बारे में बात कर लेते हैं कि अगला जो हमारा टॉपिक इंटरेस्टिंग होने वाला है कि अगला टॉपिक हमारा क्या है। देख लीजिए कि इसकी जो केसेस होती है, इसके मतलब जो एक्सेलरेशन के केसेस कौन कौन सी बन सकती है उसके बारे में हम बात कर लेते हैं, ठीक है। तो इसकी जो केस फर्स्ट है वो हमारा ये है कि यदि वस्तु के वेग में बराबर समय अंतराल में बराबर परिवर्तन हो रहा है तो उस, उसका जो त्वरण होगा एक समान होगा। तो जैसे फ्रेंड्स इसका जो मैं एग्जांपल के थ्रू मैं बता देता हूँ, और मान लीजिए कि कोई वस्तु है कि दस दस मीटर पर सेकंड के वेग से चल रही है, ठीक है, और यहाँ पे टी वन टाइम है, ठीक है। लेकिन अब देखिए फ्रेंड्स अगला जो होगा वो हमारा क्या होगा कि मान लीजिए कि ये बारह के हिसाब से चल रही है, बारह मीटर पर सेकंड के हिसाब से चल रही है, तो ये हमारा कितना हो जाएगा, टी टू हो जाएगा। तो देखिए देखिए फ्रेंड्स इसी मतलब इसी जो Velocity के चेंज के अनुसार ये चलेगी तो हमारा जो त्वरण होगा हमारा क्या हो जाएगा, एक समान हो जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं अगला जो केसेस हमारा है वो क्या है, हम बात कर लेते हैं कि देखिए हमारा अगला केस ये है कि यदि वस्तु के वेग में परिमाण समय के साथ बढ़ रहा है तो वस्तु का त्वरण धनात्मक होगा। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे देख लीजिए कि जो हमारा वस्तु का जो परिमाण है, वेग का परिमाण है, मान लीजिए कि यहाँ पे दस था और यहाँ पे बारह हो गया, ठीक है, यहाँ पे दस था, यहाँ पे बारह हो गया, समय के साथ मतलब वो बढ़ रहा है, ठीक है। अब देखिए यहाँ से बारह से चौदह हो गया, ये हमेशा इंक्रीज करेगा तो उसका जो मतलब एक्सेलरेशन होगा वो पॉजिटिव केस में आएगा, ठीक है। अब देखिए अगला जो है ये क्या है हमारा, यदि वस्तु के वेग का परिमाण समय के साथ घट रहा है तो त्वरण जो होगा ऋणात्मक होगा, ठीक है। अब देखिए मान लीजिए कि कोई वस्तु है जिसकी हम Velocity निकाल रहे हैं जो हमारा कितना है, दस मीटर पर सेकेंड है। अब मान लीजिए कि ये दस सेकंड पे इतना था, लेकिन अगर अगले बारहवां सेकंड में हम देखेंगे तो इसकी जो Velocity कम हो रही है, ठीक है, धीरे धीरे जब कम होगी तो उसकी जो हम एक्सेलरेशन को बोलेंगे उसे हम क्या बोलेंगे, निगेटिव में बोलेंगे। तो उसी निगेटिव को हम अगला जो टॉपिक बोलते हैं उसे हम मंदन भी बोल सकते हैं, जिसे हम रिटार्डेशन के नाम से जानते हैं, ठीक है, रिटार्डेशन के नाम से जानते हैं। तो रिटार्डेशन एक अपने आप में बहुत अच्छा टॉपिक है, इसके बारे में हम बताएंगे, ठीक है। अब देखिए अगला फ्रेंड्स हम जानते हैं कि ये जो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट इसे मान सकते हैं, इसे मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट ये I am P topic है, ठीक है। गति के समीकरण यानी Equations of motion, ये हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है और इस पर न्यूमेरिकल भी बनते हैं, मैं इस पर न्यूमेरिकल आपको करवाऊंगा, ठीक है। तो गति के समीकरण क्या होते हैं आइए जान लेते हैं कि गति कितने समीकरण होते हैं मोस्टली, उसके बारे में बात करते हैं। तो गति के समीकरण जो होते हैं मोस्टली तीन प्रकार के होते हैं, ठीक है, वो कौन कौन से होते हैं आइए बात करते हैं कि यदि अब देखिए कि यदि किसी वस्तु का प्रारंभिक वेग u तथा एक समान त्वरण a है तो t समय में s दूरी तय करने के बाद वस्तु का वेग भी हो जाता है, ठीक है। जब भी हो जाता है तो उसका जो वेग होगा वो क्या होगा, तो आइए जानते हैं कि जो उसका वेग होगा वो u प्लस ए टी हो जाएगा, ठीक है। ये हमारा गति का प्रथम समीकरण है, ठीक है फ्रेंड्स। अगर कोई आपसे पूछेगा गति का प्रथम समीकरण बता दो तो आप बताएंगे कि v is equal to u plus A T हो जाएगा, ठीक है। ये हमारा गति का प्रथम समीकरण था। और जो दूसरा समीकरण है s बराबर U T plus half A T square, ठीक है, ये हमारा सेकंड इक्वेशन है। तो फ्रेंड्स देखिए मैं इसे प्रूव भी करा सकता हूँ, लेकिन आपके एग्जाम में मतलब पूछा नहीं जाएगा, आपके एग्जाम में इसके बेसिस पे न्यूमेरिकल आएंगे, ठीक है। तो प्रूव करने से कोई फायदा नहीं है। और जो गति का तीसरा समीकरण है वो है हमारा कि v square equal to U square plus two A S, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स एक और क्वेश्चन आ जाता है कि टीवे सेकंड में चली गई जो दूरी होती है वो हमारा कितना होता है, तो आप बताएंगे, यहाँ पे मैं लिख दी, लिख चुका हूँ कि S T is equal to U T U plus half A two T minus one, ठीक है। ये भी बहुत अच्छा टॉपिक है, इस पर भी न्यूमेरिकल बनते हैं, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो आप इसे याद रखिएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स इसके जो केस होते हैं, जो मतलब ये हमारे गति के समीकरण के केस बनते हैं, उसे हम उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो आइए देखते हैं इसके बारे में हम चार केसेस लेके आए हुए हैं आपके बीच। तो देखिए हमारा पहला जो है कि यदि मंदन है तो त्वरण का मान निगेटिव लेंगे, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, जब आपके क्वेश्चन में भी अगर त्वरण का मान अगर माइनस आ रहा है तो आपको समझ जाना चाहिए कि मतलब जो हमारा एक्सेलरेशन है वो हमारा रिटार्डेशन के फॉर्म में चल रहा है, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, जो अगला है कि यदि पिंड एक समान वेग से चल रहा है तो हमारा क्या होगा, एक्सेलरेशन बराबर जीरो यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए क्या होगा कि यहाँ पे अगला जो हमारा तीसरा नंबर केस है वो क्या है कि वो क्या है कि यदि वस्तु विरामावस्था से चलना प्रारंभ करती है तो उसका प्रारंभिक वेग u equal to zero होगा, ठीक है। अगर वस्तु हमारा जो विरामावस्था में, अगर विराम के अवस्था में होगी तो वहाँ पे हम u बराबर जीरो लेंगे, ठीक है। अब देखिए अगला जो हमारा केस है वो क्या है कि यदि वस्तु अंत में रुक जाती है तो अंतिम वेग शून्य हो जाता है। अगर मान लीजिए विरामावस्था चली, ठीक, कुछ समय चलने के बाद वो क्या कर रही, स्टॉप कर गई, तो जब स्टॉप कर गई तब तो वो चल नहीं पाएगी, जब चल नहीं पाएगी तो उसकी Velocity क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, ठीक है। तो अंतिम वेग उसका जीरो हो जाएगा। अब देखिए बात करते हैं कि जो हमारे गुरुत्व के अंतर्गत जो motion होता है वो क्या होता है, उसके बारे में हम बात करते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हमारा जो टॉपिक आ रहा है हमारा गुरुत्व के अंतर्गत गति यानी कि motion अंडर ग्रेविटी, ठीक है। अगला जो हमारा टॉपिक है motion अंडर ग्रेविटी के बारे में हम बात करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हम जानते हैं कि <clears throat> ऊर्ध्वाधर ऊपर नीचे गति करते हुए जो वस्तु के लिए हमारा जो मैं चार कंडीशन लेकर आया हूँ उसी के बारे में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो हम जानते हैं कि जो हमारे वस्तु का मतलब गति का जो हमारा समीकरण होता है, पहला जो होता है v equal to U plus A T होता है। लेकिन जब वो फ्रेंड्स ऊपर या नीचे जब जाएगी ना तो वहाँ पे जो एक्सेलरेशन ए जो हमारा था वो हमारे ग्रेविटी में चेंज हो जाएगा, यानी एक्सेलरेशन हमारा जी होने लगेगा, ठीक है। तो उसी के बारे में जहाँ जहाँ हम ए होगा वहाँ हम जी हम पुट कर देंगे। तो ये इतना तो मैं जी पुट कर, कर, कर चुका हूँ, ठीक है। लेकिन अब बात करते हैं कि ऊपर जाने पे क्या होगा और नीचे जाने पे क्या होगा, ठीक है। तो देखिए हमारा फ्रेंड्स जो हमारे चारों इक्वेशन में जो चेंजेस आएंगे वो क्या आएंगे। जो हमारा पहला इक्वेशन है कि v equal to U plus minus G T, H is equal to U T plus half G T square, V square equal to U square plus minus two G H आएगा, S T is equal to U plus minus half G two T minus one आएगा। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पे केस लिख चुका हूँ। देखिए केस में क्या लिखा हूँ कि जब वस्तु ऊपर से ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर गिरती है तो जी का मान निगे पॉजिटिव होगा, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स जो कोई भी हमारी वस्तु है ऊपर से अगर नीचे की तरफ आएगी ना तो उसका जो जी का वैल्यू होगा वो पॉजिटिव हो जाएगा। तो अब देखिए यहाँ पे मैं अगर मान लीजिए कोई वस्तु ऊपर से नीचे की तरफ आ रही है तो मैं उसका मान पॉजिटिव लूँगा, तो हम हमारे क्या हो जाएगा, v equal to U plus G T हो जाएगा, ठीक है। और कोई भी वस्तु ऊपर से नीचे की तरफ आ रही है तो हम कैसे लगाएंगे, v equal to U plus G T. अब देखिए जब अब देखिए अगला जो हमारा केस क्या है कि जब वस्तु ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर फेंकी जा रही है तो जी का मान निगेटिव लेंगे। अब इसी वस्तु को हम नीचे से ऊपर, अगर मान लीजिए किसी भी गेंद को हम ऊपर नीचे से ऊपर की तरफ उछालते हैं तो उसका जो Velocity होगा वो कितना होगा, उसका जो Velocity होगा v equal to U minus G T होगा, ठीक है। V equal to U minus G T होगा। एच जो जो कितना हाइट गेन करेगा वो U T minus half G T square, ठीक है। तो इसी तरह माइनस हम लगा देंगे। अब देखिए अगला जो हमारा टॉपिक है कि जी का वैल्यू अगर आपसे कोई पूछेगा, ये एग्जाम में हमेशा पूछता है कि जी का वैल्यू बताइए, ठीक है। तो जी का वैल्यू होता है 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है, ठीक है। ये आप यूनिट भी याद रखेंगे और ये वैल्यू भी याद रखेंगे, दोनों मान इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अगला हमारा जो टॉपिक है वो है Circular motion, यानी कि वृत्तीय गति। तो Circular motion क्या होता है या Circular motion किसे कहते हैं, या Circular motion का डेफिनेशन क्या है, आप तीनों क्वेश्चन का एक ही जवाब में एक ही जवाब ले सकते हैं कि जब कोई वस्तु वृत्ताकार पथ पर गतिमान होती है तो इसकी गति वृत्तीय गति कहलाती है। अगर मान लीजिए कोई वस्तु है, ठीक है, अगर ये वृत्ताकार पथ है जो हमारा रास्ता है वो इसी पे क्या कर रही है, मूव कर रही है, तो इसी motion को हम क्या बोलेंगे कि वृत्तीय गति यानी Circular motion बोलेंगे, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, जैसे हम मान लीजिए हमारे घर में पंखा जो चलता है वो कौन सा motion करता है, तो हमारा यही Circular motion करता है। तो मैं उसका एग्जाम्पल भी लिख चुका हूँ कि घूमते हुए पंखे की गति वृत्तीय गति है, ठीक है। वृत्तीय गति में वस्तु की दिशा में परिवर्तन होता रहता है, ठीक है। अब मान लीजिए कि ये, ये हमेशा डायरेक्शन को चेंज करता रहता है, ठीक है। मान लीजिए कि ये अभी, ये अभी पश्चिम था, फिर ये आ गया दक्षिण, फिर ये आ गया पूरब, फिर ये नॉर्थ ईस्ट पे आ गया, ठीक है। ये हमेशा क्या करेगा, अपने डायरेक्शन को चेंज करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिए कि वृत्तीय गति में वस्तु की दिशा में परिवर्तन होता रहता है, जिसके फलस्वरूप उसका वेग बदलता रहता है। अगर मान लीजिए कोई वस्तु इस वेग में चल रही है तो इसका वे-, Velocity कुछ अलग होगा, लेकिन जैसे ये इस वे इस डायरेक्शन में चेंज करेगी ना अपना वे-, Velocity, तो डायरेक्शन जब चेंज करेगी तो इसके Velocity में अंतर आ जाएगा, ठीक है, डिफरेंस आ जाएगा। तो यही बात लिखा गया है, ठीक है। तो अब देख लो अग-, अगला जो मतलब टॉपिक हमारा क्या है कि किसी वस्तु पर खींची गई स्पर्श रेखा, जो हमारी किसी वस्तु पर खींची गई स्पर्श रेखा उस बिंदु पर गति की दिशा बताती है। अगर मान लीजिए कि ये हमारा कोई Circular motion का पथ है, ठीक है, तो मान लीजिए कि ये कोई वस्तु है और इसी, इसी पथ पे हम मान लीजिए कि एक हम क्या करते हैं, एक स्पर्श रेखा खींचेंगे। तो जब स्पर्श रेखा खींचेंगे तो ये इसका जो पथ होगा, इसकी जो डायरेक्शन होगी, ये हमारी वस्तु की क्या बताएगी, दिशा बताएगी, वस्तु हमारी इस दिशा में मूव कर रही है, ठीक है। तो जो अगला फ्रेंड्स, जो हमारा अगला टॉपिक है, आइए उसके बारे में बात करते हैं कि Angular velocity यानी कि कोणीय गति क्या होती है, ठीक है। तो हमारा कोणीय गति क्या होती है या कोणीय गति का डेफिनेशन क्या होता है या Angular velocity का डेफिनेशन क्या होता है, आइए जान लेते हैं कि वृत्तीय गति करते हुए किसी पिंड का एकांक समय में कोणीय विस्थापन उसका कोणीय वेग कहलाता है। अब कोणीय विस्थापन होता है क्या है फ्रेंड्स, अब मान लीजिए कि कोई भी मतलब वस्तु यहाँ पे थी लेकिन ये वृत्तीय गति पे चल चल के यहाँ पे आ गई, तो इसका जो थीटा होगा ना, इसका जो थीटा हम बोलेंगे कितना थीटा गेन किया, तो इसी को हम बोलेंगे कोणीय विस्थापन। समय तो आप जानते हैं कि समय टी होता है, ठीक है। तो कोणीय विस्त-, कोणीय वेग का जो फार्मूला होता है वो कितना होता है, कोणीय विस्थापन अपान में टाइम, कोणीय विस्थापन बटा समय। जो कोणीय विस्थापन को हम थीटा से डिनोट किए हैं, थीटा अपन टी हो जाएगा, ठीक है। और कोणीय वेग को हम किससे डिनोट करते हैं, तो आप जान लीजिए आज के बाद कि कोणीय वेग को हम ओमेगा से डिनोट करते हैं, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, कोणीय वेग का मैं एक और फार्मूला लेकर आया हूँ। तो कोणीय वेग का एक और फार्मूला होता है रेखीय चाल अपान वृत्ताकार मार्ग की त्रिज्या। तो रेखीय चाल को आप स्मॉल we से डिनोट कर सकते हैं और वृत्ताकार मार्ग की जो, जो रेडियस जो होती है, इस वाले रेडियस को आप आर से डिनोट भी कर सकते हैं। तो इसका मैं आर लिख चुका हूँ, ठीक है।
तो फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको पसंद आएगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। और फ्रेंड्स मैं हर बार बोलता हूँ कि वीडियो सिर्फ अपने पास ही मत रखिए, ये वीडियो अपने फ्रेंड्स या अपने स्टूडेंट्स जो भी हैं आपके संपर्क में सबको शेयर कर दीजिए ताकि आपके साथ साथ आपके फ्रेंड्स को भी हेल्प मिल सके। Thanks for watching this video.